Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया पे मैं अपने पिछले वीडियो में central bank of India eleventh May को मैं वीडियो अपलोड किया था। उस वीडियो में मैं आपको क्या बताया था दोस्तों, हमारे टारगेट अचीव हो चुके हैं, एग्जिट कर लीजिए और स्टॉक मैं 22.35 के पास देख रहा हूँ। इलेवेंथ मई को मैं वीडियो अपलोड किया था दोस्तों, उससे पहले भी मैं आपको बता दिया था। हमारे टारगेट अचीव होने के बाद स्टॉक नीचे क्यों आया? हमारे टारगेट लगते ही स्टॉक नीचे क्यों आता है? क्योंकि हम लोग जब एंट्री लेते हैं, हम लोग breakout 200 EMA, first breakdown first target, second breakdown final target, mid breakdown हमारा मिड टारगेट होता है। तो हमारा 22.35 पिछली एंट्री के हिसाब से हम लोगों ने मोर देन हम लोगों ने मोर देन स्टॉक में ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग किया, 22 पॉइंट यानी साढ़े आठ पर, साढ़े आठ परसेंट नहीं, ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग किया। ठीक है, I think totally thirty two percent, thirty percent कुछ प्रॉफिट बुकिंग किया है हम लोगों ने सेंट्रल बैंक में। अभी उसके बाद स्टॉक यहाँ पे प्रीवियस ब्रेकडाउन के नीचे कैंडल ओपन, कैंडल क्लोज किया है और, और ये वाला 20 EMA है, आप देख सकते हो 20 EMA है, ये वाला 20 EMA के नीचे क्लोजिंग है। अब ये अपने 25.30 पैसा 200 EMA के पास जाके ही रिजेक्ट होगा, होगा तो यहाँ से रिजेक्ट होगा, वरना यहाँ पे एक ब्रेकआउट लेवल है, यहाँ पे एक ब्रेकआउट लेवल है जो 22.10 है, इन बिटवीन इन लोगों के बीच में एंट्री देगा और टारगेट हम लोगों को फिर से 30.50, 28.25 जाएगा। जो भी स्टॉक के अंदर होल्डिंग लगा के बैठे हैं दोस्तों, मैं आपको सीएस सजेस्ट करूंगा कि अभी स्टॉक में होल्डिंग मत लगाइए। नहीं सोहेल भाई हम लोग एवरेज कर लेंगे, अगर आप ऐसे सोच रहे हो तो ठीक है, नो वरीज, आप एवरेज करने के लिए होल्ड कर सकते हो, पर अभी के लिए स्टॉक में होल्डिंग मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। एंड दोस्तों आगे एनालिसिस में जाने से पहले ये मेरा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपके पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक नेगेटिव है, कुछ स्टॉक पॉजिटिव है, आपको समझ में नहीं आ रहा है किसको रखना है किसको निकालना है, आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। एंड सेंट्रल बैंक में अभी के लिए यहाँ पे अगर मैं आरएसआई लगा दूं, अभी के लिए स्टॉक डिप्रिसिएट हो रहा है। एक बार स्टॉक डिप्रिसिएट होगा तो स्टॉक ये ऊपर के टारगेट नहीं देगा, हम लोगों को नीचे के टारगेट्स पे ही काम करना होगा दोस्तों। ये था मेरा एनालिसिस अपने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया पे। अगर आपको स्टॉक के ऊपर एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।